नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अमित और Gadgets 4 You के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों सैमसंग ने इंडिया में लॉन्च किया है एक बजट 5G device. जी हाँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ Samsung Galaxy A22 5G की, जो कि इंडिया में लॉन्च हुआ है दो वेरिएंट में, छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज और प्राइस स्टार्ट होता है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से, मतलब बीस हज़ार रुपये के नीचे की प्राइस में आपको सैमसंग की तरफ से ए सीरीज में एक फाइव जी फोन देखने को मिल रहा है। तो चलिए आज के इस वीडियो में दोस्तों अनबॉक्सिंग करते हैं इसी डिवाइस का, देखते हैं कि क्या-क्या फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, कैसा है ये फ़ोन, और हाँ थोड़ी सी बात करने वाले हैं कि क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है यहाँ पर Samsung Galaxy M42 5G से, क्योंकि वहाँ पे भी प्राइस लगभग इक्कीस बाईस हज़ार रुपये है, तो हमारे लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा जानना कि क्या-क्या डिफरेंसेस आपको दोनों ही फ़ोन में देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में और स्टार्ट कर रहे हैं इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग के साथ। और दोस्तों कुछ इस तरीके का बॉक्स हमको देखने को मिलता है गैलेक्सी A22 5G का। बॉक्स के फ्रंट साइड पे ही हमको फ़ोन का पिक्चर देखने को मिल रहा है, यहाँ लिखा है सैमसंग, और अगर मैं करता हूँ उसको रियर साइड में तो यहाँ पर मेंशन है कुछ की हाईलाइट फीचर, जिसकी बात ऑफकोर्स हम करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो चलिए अब मैं कर लेता हूँ इस बॉक्स को अनबॉक्स। बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है एक एनवलप जिसमें है कुछ डॉक्यूमेंटेशंस, इसके बाद है ये डिवाइस और ये हमारे पास अवेलेबल है मिंट कलर में। और दोस्तों ये हम देख सकते हैं गैलेक्सी A22 5G का फर्स्ट लुक। डिज़ाइन की बात करते हैं थोड़ा सा और आगे, अभी देख लेते हैं बॉक्स में और क्या कंटेंट है। इसके बाद दोस्तों आता है एक चार्जर और ये है 15 वॉट के आउटपुट रेटिंग के साथ में एक डेटा केबल जो कि है टाइप सी पोर्ट में, और लास्ट में एक सिम इजेक्टर टूल। तो दोस्तों ये था एक क्विक अनबॉक्सिंग। चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस फोन की डिज़ाइन के साथ में। तो दिखने में तो इस फोन का डिज़ाइन आपको काफ़ी ज़्यादा सिंपल देखने को मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों इस फोन का जो हैंड्स ऑन फील है वो काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट रियर साइड में काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया है और ये हमें देखने को मिलता है मैट फिनिश के साथ में। तो इस फोन का hands on feel no doubt एक प्रीमियम फ़ोन की तरह ही आपको देखने को मिलने वाला है। हालांकि थोड़ा सा बल्की फ़ोन है, मुझे लगता है कि लगभग 200 ग्राम के आसपास इसका वेट होगा, और इस फ़ोन का जो थिकनेस है ना वो भी दूसरे फ़ोन्स के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा मुझे देखने को मिला। तो ये था इस फ़ोन का डिज़ाइन दोस्तों, अच्छा डिज़ाइन आप कह सकते हैं। ये मेरे पास अवेलेबल है मिंट कलर में, यहाँ पे दो कलर ऑप्शन और भी देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं दोस्तों फ्रंट साइड की, तो ये आता है एक इन्फिनिटी we display के साथ में। चलिए मैं इस फोन को जल्दी से सेटअप कर लेता हूँ और फिर बात करते हैं थोड़ी सी और डिटेल में। लेकिन पहले दोस्तों इसका सिम ट्रे मैं आपको दिखा दूं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सिम कार्ड के साथ में आप मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे इसमें। जी हाँ, ट्रिपल कार्ड स्लॉट यहाँ पे दिया गया है। और दोस्तों फ़ोन हो चुका है कंप्लीट सेटअप, हम आ गए हैं इसके होम स्क्रीन पे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह फ़ोन हमें देखने को मिल रहा है इन्फिनिटी we display के साथ में, जहां पे स्क्रीन साइज है 6.6 इंचेस का। फ़ोन में दोस्तों बेजल्स की बात कर रहे हैं तो खैर वो बहुत ज़्यादा नैरो नहीं है। इनफैक्ट अगर मैं चिन की बात कर रहा हूँ तो वो भी काफ़ी बड़ा है।
हेड यहाँ पर ठीक ठाक से आपको देखने को मिल जाता है। तो कुछ ऐसा है दोस्तों इस फोन का फ्रंट डिजाइन। चलिए अब मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगा इस फोन के सबसे बड़े की हाईलाइट फीचर की, जो कि है इसमें 5G connectivity. अब 5G phone दोस्तों हमने काफ़ी सारे देखे हैं, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि सैमसंग कहता है 5G guarantee. Samsung कहता है दोस्तों कि इसमें है 11 5G band, तो जब भी इंडिया में 5G launch होगा इन फ्यूचर तो यहाँ पर ज़्यादा चांसेस हैं या फिर 5G की गारंटी है कि यहाँ पर हमें प्रॉपर 5G speed देखने को मिलने वाली है, क्योंकि काफ़ी सारे ब्रांड 5G के नाम पे सिर्फ दो बैंड दे रहे हैं, तो हो सकता है कि वहाँ पर इन फ्यूचर आपको सपोर्ट नहीं मिले 5G का, लेकिन इस फ़ोन में 5G की पूरी गारंटी दी गई है। तो ये सबसे बड़ा की हाईलाइट फीचर है इस फोन का। इसके अलावा दोस्तों सैमसंग ये भी गारंटी देता है कि यहाँ पर हमें दो साल का सॉफ्टवेयर अपग्रेड देखने को मिलने वाला है। तो ये दो चीज़ें हैं दोस्तों जो कि इस फोन को दूसरे बजट 5G phone से थोड़ा सा अलग बनाती हैं। तो हाँ, ये एक फ्यूचर रेडी फोन आप कह सकते हैं। चलिए अब चलते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे बात करते हैं इस फोन के डिस्प्ले की। तो स्क्रीन साइज मैंने आपको बताया कि 6.6 इंचेस का स्क्रीन साइज आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे डिस्प्ले पैनल की बात करते हैं तो यह है एक टीएफटी पैनल जो कि आता है फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में ही। और दोस्तों इस वीडियो में हम देख सकते हैं इस फोन का डिस्प्ले परफॉर्मेंस। वैसे कलर्स वगैरह में अच्छे देखने को मिल रहे हैं, ब्राइट कलर्स हैं। इनफैक्ट जो ब्राइटनेस लेवल है ये भी आपको अच्छी देखने को मिलेगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो चीज़ मिसिंग है वो है इस फोन में सुपर एमोलेड पैनल का ना होना। जी हाँ, क्योंकि इस फ़ोन का प्राइसिंग लगभग बीस हज़ार रुपये है, तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर, मुझे क्या आपको भी ऐसा लगेगा कि यहाँ पर सुपर एमोलेड पैनल होना चाहिए था, लेकिन सैमसंग ने यहाँ पे दिया है एक टीएफटी पैनल। तो ये मुझे लगता है दोस्तों कि कुछ लोगों के लिए डील ब्रेकर हो सकती है, क्योंकि मोस्टली डिवाइसेज जो कि आपको बारह हज़ार रुपये से ऊपर देखने को मिलते हैं सैमसंग की तरफ से, वहाँ पर सुपर एमोलेड दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर नहीं है। तो चलिए अब चलते हैं थोड़ा सा और आगे बात करते हैं दोस्तों इस फोन के कैमरा की। तो ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर यहाँ पर है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो यहाँ पे दिया गया है 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। अब दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ कैमरा सैंपल्स लिए हैं इस फोन के रियर और फ्रंट कैमरा से। आउटडोर और इंडोर दोनों ही कंडीशंस में कुछ इमेजेस आपको देखने को मिल जाएंगी। फर्स्ट इंप्रेशन दोस्तों इमेजेस का काफी अच्छा देखने को मिला, पिक्चर्स में डिटेलिंग काफी अच्छी है। इनफैक्ट अगर मैं बात करता हूँ कलर एक्यूरेसी की तो वो आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। पिक्चर ओवर एक्सपोज नहीं है तो अच्छी इमेजेस हमको ये ऑटो मोड में दे रहा है। पोर्ट्रेट मोड में भी दोस्तों आप देख सकते हैं बैकग्राउंड काफ़ी अच्छे से यहाँ पर ब्लर है, एज डिटेक्शन काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और हाँ एक्सपोजर भी ये काफ़ी अच्छा मैनेज करता है पोर्ट्रेट मोड में भी। तो इमेजेस आपको अच्छी देखने को मिल रही हैं। फ्रंट कैमरे की कुछ इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हैं और हाँ ये भी इंप्रेसिव इमेजेस थी। वीडियो की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें टू के तक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लेकिन जो फ्रेम रेट है वो है थर्टी एफ पी एस। जी हाँ, आप टू के रिकॉर्ड कर सकते हैं, वन जीरो एट जीरो पिक्सल्स पे भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, सेवन ट्वेंटी पिक्सल्स पे भी कर सकते हैं, लेकिन जो फ्रेम रेट है मैक्सिमम वो है थर्टी एफ पी एस। अब दोस्तों बात आती है इस फोन के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर नो डाउट यह फोन कमाल करने वाला है, क्योंकि ये दिया गया है मीडियाटेक के डायमेंसिटी 700 चिपसेट के साथ में, जो कि हम जानते हैं कि फाइव जी चिपसेट तो है ही, इनफैक्ट ये काफ़ी पावरफुल भी है।
बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हैं लगभग तीन लाख से ऊपर आपको देखने को मिल रहे हैं और परफॉर्मेंस आपको अच्छा देखने को मिलेगा। ये चिपसेट हम पिछले काफ़ी सारे डिवाइसेस में ऑलरेडी देख चुके हैं, तो फ़ोन के परफॉर्मेंस में दोस्तों कोई भी शिकायत नहीं आने वाली है। यहाँ पर मैंने कुछ गेम भी ट्राई किए, एसफॉल्ट नाइन, BGMI, मुझे यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला और बाकी और इसको टेस्ट करेंगे थोड़ा सा और आगे आने वाले वीडियोज़ में। रैम वेरिएंट की बात करते हैं तो छः जी बी रैम के साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज और जो दूसरा ऑप्शन है वो है आठ जी बी रैम के साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। तो दो ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। फ़ोन की यूआई की बात कर रहे हैं दोस्तों तो यह फ़ोन भी काम कर रहा है सैमसंग के वन you आई थ्री पॉइंट वन वर्जन के साथ में, जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड 11 पर। सिक्योरिटी की बात की जाए दोस्तों तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे दिया गया है और परफॉर्मेंस मैं कहूँगा कि ठीक ठाक था, मतलब हाँ बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं था लेकिन बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं था। एक एवरेज परफॉर्मेंस इस फोन के फिंगरप्रिंट सेंसर का आप कह सकते हैं। बैटरी की बात करते हैं दोस्तों तो पाँच हज़ार एम एच का यहाँ पे बैटरी दिया गया है, जो कि सपोर्ट करता है फिफ्टीन what का फास्ट चार्जिंग। फिफ्टीन what का चार्जिंग हमें इनबॉक्स ही देखने को मिल रहा है। और हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि जो कुछ प्रीमियम फीचर्स हमको देखने को मिलते हैं ए सीरीज़ के, वो इस डिवाइस में मुझे देखने को नहीं मिला है। जी हाँ, चाहे मैं फिर बात कर रहा हूँ नॉक सिक्योरिटी की, सिक्योर फोल्डर की या फिर सैमसंग पे की, वो इस फ़ोन में अवेलेबल नहीं है। अभी तो मुझे ऐसा ही देखने को मिला। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये था सैमसंग का गैलेक्सी A22 5G। चलिए अब अगर मैं बात करता हूं दोस्तों कि क्या डिफरेंस है गैलेक्सी A22 5G और सैमसंग का गैलेक्सी M42 5G में, तो थोड़े से डिफरेंसेस मुझे यहाँ पे देखने को मिले। सबसे पहले तो फ़ोन का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, जी हाँ काफ़ी अलग है। इसके अलावा जो कैमरा है वो भी अलग है। M42 में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता था 64 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में। A22 में ये 48 मेगापिक्सल दिया गया है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे भी स्नैपड्रैगन 750G चिपसेट आपको देखने को मिलता था। यहाँ पे दिया गया है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 चिपसेट। डिस्प्ले में भी डिफरेंस है, सुपर एमोलेड पैनल हमको M42 में देखने को मिलता था, लेकिन जो रेजोल्यूशन थे वो एच डी प्लस थे और A22 5G में हमें देखने को मिलता है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन, लेकिन यहाँ पे जो पैनल है वो है टी एफ टी। बाकी हम जो प्रीमियम फीचर्स की बात कर रहे थे जैसे कि नॉक सिक्योरिटी और सैमसंग पे, वो हमें M42 में देखने को मिल रहा था, लेकिन वो A22 में नहीं है। तो ऐसे कुछ डिफरेंसेस भी दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं इन दोनों ही फोन्स में। तो दोस्तों ये था Samsung Galaxy A22। Pricing start होता है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से, जहां पर आपको HDFC bank से पंद्रह सौ रुपये का कैशबैक ऑफर भी मिल जाता है। तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये फ़ोन और क्या आप इस फ़ोन को खरीदने वाले हैं या फिर नहीं, वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।